नमस्कार, आप सभी का AGAINST CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे lok shikayat nivaran पदाधिकारी द्वारा यदि कोई अनुचित या गलत ढंग से आदेश पारित किया जाता है या शिकायत के अनुकूल या मनोयोग शिकायत पर सुनवाई नहीं की जाती है तो आप किसी भी विभाग के प्रथम अपीलीय पदाधिकारी के खिलाफ भी द्वितीय अपील दायर कर सकते हैं। मैंने राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में एक शिकायत किया था, जिसमें विभागीय lok shikayat nivaran पदाधिकारी द्वारा वाद को अस्वीकृत कर दिया गया था। फिर मैंने प्रथम अपील संयुक्त सचिव के समक्ष यह प्रथम अपील दायर किया था, जिसमें हम लोगों की शिकायत अंचल और अनुमंडल से संबंधित थी, जिस पर मैंने सुनवाई किया और इस प्रथम अपीलीय पदाधिकार सह संयुक्त सचिव द्वारा केवल अनुमंडल भूमि सुधार उप समाहर्ता उदाकिशुनगंज, मधेपुरा एवं नवगछिया की बात को सुना गया और उससे संबंधित ही कार्रवाई करने का आदेश हुआ। चलिए आप लोग इस वीडियो को ज़रूर देखेंगे, तभी हम पूरी तरह समझ पाएंगे कि किस प्रकार lok shikayat nivaran पदाधिकारी एवं विभागीय संयुक्त सचिव द्वारा भी ठीक से वाद को नहीं सुना गया, जिसके खिलाफ द्वितीय अपील दायर किया जा रहा है। अगर आप लोगों के साथ ऐसा होता है तो आप लोग भी अवश्य द्वितीय अपील दायर करेंगे। चलिए, जो इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे इस तरह के हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे तथा उपयोगी लगे तो एक दूसरे को फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम जो भी सुविधा हो उस पर शेयर अवश्य करें, जिससे हर नागरिक को अपने अधिकार की जानकारी हो सके और वो विभागीय <clears throat> संयुक्त सचिव सह प्रथम अपीलीय पदाधिकार के खिलाफ भी द्वितीय अपील दायर कर सके। यहाँ मैंने अंचल से संबंधित भी कई ज़िले, कई अंचलाधिकारी की शिकायत किया था, जिस पर सुनवाई नहीं सुनी गई, इसलिए मैं प्रथम अपीलीय पदाधिकार के खिलाफ भी द्वितीय अपील दायर कर रहा हूँ। आप लोग देखें, यह bihar lok shikayat nivaran adhikar adhiniyam 2015 के तहत मैंने यह द्वितीय अपील दायर कर रहा हूँ। आप लोगों के भी राज्य में ज़रूर lok shikayat nivaran केंद्र होगा, तो अपने अपने संबंधित राज्य के लोक सूचना सॉरी lok shikayat nivaran पदाधिकारी के खिलाफ आप लोग द्वितीय अपील भी दायर कर सकते हैं। तो देखेंगे मूल परिवाद संख्या जो मेरा था वह मैंने डाला है। सेवा में द्वितीय अपील प्राधिकार, विभागीय सचिव या प्रधान सचिव जो भी सुनेंगे वे द्वितीय अपील प्राधिकार होंगे। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग, बिहार सरकार। अपीलकर्ता अपना नाम देंगे, पिता का नाम देंगे, पूरा पता देंगे, मोबाइल नंबर अवश्य देंगे। पाँच में जिस आदेश के विरुद्ध अपील दायर किया जाना है, विभागीय lok shikayat nivaran पदाधिकारी एवं प्रथम अपीलीय प्राधिकार, राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग, बिहार सरकार के खिलाफ यह द्वितीय अपील दायर किया जा रहा है। छठा है उस आदेश की विशिष्टियाँ जिसके विरुद्ध अपील किया जा रहा है। विभागीय लोक शिकायत निवारण पदाधिकारी द्वारा हम लोगों के शिकायत को अस्वीकृत कर दिया गया था। प्रथम अपीलीय प्राधिकार द्वारा केवल भूमि सुधार उपसमाहर्ता से नकल न देने से संबंधित आदेश पारित किया गया, जबकि हम लोगों का जिला मधेपुरा के अंचल आलमनगर, चौसा, जिला भागलपुर के अंचल नाथनगर, नारायणपुर व अन्य अंचलाधिकारी की भी शिकायत की थी। सात अपील या पुनरीक्षण का आधार विभिन्न अंचल से संबंधित शिकायत नहीं सुनने के संबंध में, जबकि अधिकांश शिकायत अंचल कार्यालय से ही संबंधित था, जिस पर कोई कार्रवाई नहीं की गई। आठवां मांग गई राहत, जिला मधेपुरा अंतर्गत आलमनगर के कुछ वाद से संबंधित बाजाप्ता नकल नहीं दिया जा रहा है, उसकी मैंने यहाँ चर्चा किया है। भूमि मापी ठीक से नहीं की जाती है तथा अंचल में अन्य कार्य भी ससमय निष्पादित नहीं किया जा रहा है। चौसा अंचल में भी सभी कार्य निष्पादित करवाया जाए। जिला भागलपुर के अंचल नाथनगर एवं नारायणपुर में भी ससमय परिमार्जन व अन्य कार्य ससमय नहीं किया जा रहा है, कुछ वाद वर्षों से लंबित है। इस प्रकार करके जो भी हम लोगों का मांग है, जो भी हम लोग शिकायत में मांग करते हैं उसको यहाँ डालेंगे। आठ नंबर में। नौ में कोई अन्य सुसंगत सूचना आदेश के बावजूद डी सी एल आर उदाकिशुनगंज द्वारा नकल नहीं दी जा रही है। अंचल कार्यालय में निजी मुंशी रखकर रुपया पैसा की मांग की जाती है। सभी अंचल को निजी मुंशी एवं दलाल को संबंधित पदाधिकारी को निर्देशित करते हुए अंचल कार्यालय से मुक्त करवाएं। अपीलार्थी मैं खुद हूँ और भी कई लोग हैं जिसके <clears throat> सहयोग से, जिसके माध्यम से हम लोग बिहार के कई जिलों के कई अंचलों के खिलाफ शिकायत दायर किया था। यह एक परिवाद lok shikayat nivaran adhikar adhiniyam 2015 के तहत दायर किया गया था। यह राज्य लेवल पर शिकायत है। आप लोग को भी यदि कोई कई जिले से संबंधित कई सामूहिक शिकायत हो तो आप लोग भी अवश्य सामूहिक शिकायत कर भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ने का प्रयास करें, जिससे हमारा बिहार, हमारा भारत भ्रष्टाचार मुक्त हो सके। जय हिंद।